नमस्कार, jaipurthepinkcity चैनल पर आपका स्वागत है। ड्राइंग रूम आपकी जीवन शैली का ही परिचय नहीं देता, बल्कि वह vastu के अनुरूप हो तो घर के लोगों को शुभ फल भी देता है। आइए जानते हैं बैठक यानी ड्राइंग रूम के लिए vastu tips. प्रवेश द्वार की तरह ही ड्राइंग रूम भी बहुत महत्वपूर्ण है, लिहाजा इसके लिए सबसे उचित स्थान उत्तर दिशा, पूर्व दिशा या उत्तर पूर्व दिशा है। ड्राइंग रूम या बैठक में जहां तक संभव हो उत्तर और पूर्व की ओर खुली जगह अधिक रखनी चाहिए। ड्राइंग रूम में दरवाजा उत्तर पूर्व दिशा, उत्तर दिशा या उत्तर पश्चिम दिशा में बनाना चाहिए। इससे सभी तरह से जीवन में तरक्की मिलती है। ड्राइंग रूम में प्रकाश की व्यवस्था घर के दूसरे कमरों की तुलना में ज्यादा अच्छी रखनी चाहिए। गहरे रंग, डिम लाइट्स और ज्यादा पर्दों का इस्तेमाल संबंधों में तनाव और अविश्वास का कारण बन सकते हैं। स्वागत कक्ष यानी ड्राइंग रूम में मेहमान के सोने की व्यवस्था यानी बेड इस कमरे के उत्तर पश्चिमी कोने में होना चाहिए। सिराहना पश्चिम दिशा की तरफ हो तो बहुत अच्छा है। ड्राइंग रूम की दीवारों वगैरह पर किसी एक रंग को प्रमुखता देने के बजाय इसे परिवार के सभी सदस्यों की रुचियों और पसंद के अनुसार सजाना चाहिए। पीला, हरा, नीला, नारंगी या लेवेंडर का लाइट शेड vastu के हिसाब से अच्छा होता है। ड्राइंग रूम में यदि पानी का फव्वारा या एक्वेरियम रखना हो तो उसे उत्तर पूर्व दिशा में रखना चाहिए। टीवी दक्षिण पश्चिम दिशा यानी अग्निकोण में रखा जा सकता है। बैठक में ही मृत पूर्वजों के चित्र दक्षिण या पश्चिमी दीवार पर लगाने चाहिए। ड्राइंग रूम में फर्नीचर, शोकेस तथा अन्य भारी वस्तुएं दक्षिण पश्चिम दिशा में रखनी चाहिए। फर्नीचर रखते समय इस बात का ध्यान रखें कि घर का मालिक बैठते समय पूर्व या उत्तर की ओर मुंह करके बैठे। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो यह वीडियो फेसबुक पर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी फायदा हो सके। नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐसे ही यूजफुल टिप्स देखने के लिए बहुत सारे वीडियोस के लिंक्स दिए गए हैं। आप इन्हें क्लिक करके ऐसी ही बहुत सी इंपॉर्टेंट जानकारियां हासिल कर सकते हैं। ऐसे ही यूजफुल और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखते रहने के लिए आज ही हमारे चैनल jaipurthepinkcity को फ्री सब्सक्राइब कीजिए।